दोस्तों आज हम एक ऐसे प्लान को डिस्कस करने वाले हैं जो हमारे सब्सक्राइबर थे उनके कहने पर डिज़ाइन किया है। और ये मॉडल आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर अभी केवल बेसमेंट है, जहाँ पर आपको पिलर और आपके सारा बेसमेंट पूरा कंप्लीट है। ये मैंने दिखा रहा हूँ जो आप स्क्रीन पर। इसका मैं 3D model भी बताऊँगा आपको, विदाउट पिलर भी मकान दिखाने वाला हूँ। और साइज़ की बात करूँ तो 24 बाई 45 फीट है। बहुत ही बेहतरीन प्लान डिज़ाइन किया है। यहाँ पर बेसमेंट की बात करें तो आप सारे पिलर्स वगैरह देख सकते हैं। ये पूरा बेसमेंट बाउंड्री जो आपका बीम बनता है बेसमेंट, उसमें स्टेयर्स कितने पिलर आपके लग रहे हैं और ये पिलर के बीच में आपको कैसे सरिया डालना है और कैसे उसको बांधना है, ये भी मैं सारी चीज़ें यहाँ कवर करने वाला हूँ इस वीडियो में। तो बने इस वीडियो में लगातार। मैं हूँ पवन झागड़े और आप देख रहे हैं दोस्तों अपना चैनल small house plan. अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं दोस्तों जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत सारे घर के नक्शे मिल जाएंगे जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। आप उन नक्शों को देखकर अपना एक आइडिया ले सकते हैं और घर का नक्शा बनवा सकते हैं। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले ये बेसमेंट आप देखो, मैं आपको यहाँ पर ये विदाउट पिलर के पहले वाला पोर्शन भी दिखा देता हूँ। तो ये देखिएगा दोस्तों, आपके ये पिलर के पहले जब पिलर भरे नहीं होते, केवल सरिया सरिया खड़ा होता, तो वो आपका मकान ऐसा दिखता है। वो ये देखिएगा, वो आपको ऐसा दिख रहा होता है। केवल बेसमेंट ये नीचे वाला बीम सारा बन गया है और इस पर जो पिलर खड़े हैं सरिया के, ये आप देख सकते हो 3 पीछे पिलर हैं और यहाँ पर टोटल लगभग 15 पिलर है, 5 क्योंकि पोर्शन डिजाइन किया है। मैं आपको दिखाऊंगा जब 3D इसका मॉडल दिखाऊंगा तो आप और समझ पाएंगे। ये पूरा बेसमेंट हो गया सरिया वाला। अब इसको अगर जैसे आप मसाले से फिल करते हैं, ये देखिएगा बेसमेंट पूरा कंप्लीट आपका सरिया, ये अभी मैंने आधा ही भरा है, आप इसको पूरा कंप्लीट 10 फीट 11 फीट जो भी छत रखना चाहते हैं वहाँ तक भरेंगे। इसके बाद 3 मॉडल पर आपको मैं ले चलता हूँ, 3D model पर। तो ये देखिए दोस्तों 3D model है। जो पिलर मैंने दिए वो पिलर बनने के बाद आपका ये ऐसा घर बनकर तैयार हो जाएगा। ये दीवारें जब बन जाती हैं पिलर के बाद। और यहाँ पर फर्नीचर वगैरह भी मैंने लगा रखा है, आप देख सकते हो। जो बेसमेंट मैंने दिखाया था सेम टू सेम यहाँ पर 3 पिलर थे, 3 इस पे थे और 3 इस पे थे, 3 इस पे, टोटल ऐसे 15 पिलर थे। तो 2 बेडरूम आपको पीछे मिलते हैं। इसके बाद ये आपका किचन मिलता है और 2 बेडरूम आगे मिलते हैं। और ये आपका लेटरिन बाथरूम कंबाइंड, ये आपका स्टेयर्स यहाँ पर, और यहाँ पर पार्किंग के लिए कार पार्किंग भी कर सकते हैं। तो 24 बाई 45 में एक प्रॉपर घर मैंने दिखाया है आपको। पहले फुल दिखा देता हूँ इसका 3D model zoom करके। तो आप जैसे जूम करते तो इस मॉडल को ये देखिएगा, आपको फ्रंट से ऐसा दिखेगा लुक इसका। ये इसका मेन डोर होगा, ये आपका विंडो होगा एक, ये जो फ्रंट वाला रूम है ये आपका डिजाइनिंग का पार्ट है, जो रेलिंग लगा है ये आपका गुमटी है। तो जैसे आप विंडो से एंट्री करते हैं, मेन डोर से एंट्री करते हैं, तो सबसे पहले आपको मिलता है स्टेयर्स। दोस्तों स्टेयर्स समझिएगा, यहाँ से चढ़ा है, ऊंचाई हो गई है, उसी के नीचे आपकी कार वगैरह जो ये स्पेस बचा यहाँ कार खड़ी कर पाएंगे।
इसके बाद ये आपका लेटरिन बाथरूम कंबाइंड काफ़ी लंबा सा है दोस्तों, आप देख सकते हो लगभग 10 से 12 फीट में है ये लंबाई में। चौड़ाई की बात करें तो 6 फीट, काफ़ी बड़ा सा लेटरिन बाथरूम दिया है। दो बेडरूम आपको सबसे पहले मिल जाते हैं, गेस्ट रूम यहाँ पे मिलता है, इसका डोर ये दिया है, और एक ये बेडरूम दिया है, ये डोर है, ये इसका विंडो है, देख पा रहे हो ये डोर, ये विंडो है ये वाला, और ये डोर है, ये आपका एक रूम है। इसके बाद आपका ये किचन, बड़ा सा किचन मिलता है और पीछे दो बेडरूम मिल जाते हैं। तो ये 24 बाई 45 फीट में मकान मैंने डिज़ाइन किया है, जो आप देख पा रहे होंगे। तो ये पूरा मकान बनने के बाद अगर आप इसमें चाहते हैं कि स्टोर रूम क्रिएट करें और भी कुछ क्रिएट करें, पूजा घर बनाएं, तो आप इस रूम को दो पोर्शन में डिवाइड कर सकते हैं। अगर आप 4 रूम नहीं चाहते हैं, आप थोड़ा बीच में स्पेस चाहते हैं, तो आप इस रूम को हटा दें तो आपको स्पेस मिल जाएगा प्रॉपर तरीके से। ये आप पर डिपेंड करता है। जो हमारे सब्सक्राइबर थे उनकी रिक्वायरमेंट थी 4 रूम उन्हें चाहिए थे छोटे छोटे से, क्योंकि अगर हम साइज़ की बात करें तो टोटल 24 फीट है ये, और इसमें आपके 2 रूम है तो लगभग 11.5-11 फीट का रूम होगा। और इधर से बात करें तो यहाँ 12, तो 11.5 बाई 12 का एक रूम है ये वाला, तो वो आप देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर वही 10 बाई 12 के अप्रॉक्स ये दोनों रूम है। और इनका अगर आपको साइज जाना मुझे कमेंट करें, हम उनको विथ साइज भी आपको बताया करेंगे। तो ये तो इसका हो गया ग्राउंड फ्लोर। फर्स्ट फ्लोर की बात करें तो ये देखिएगा फर्स्ट फ्लोर है, जिस पर मैंने कुछ डिज़ाइन नहीं किया, सिर्फ ये स्टेयर से जो आई थी इसको मैंने ढक दिया है और ये आपका छत हो गई। ये आपका रेलिंग क्रिएट कर दिया है मैंने, नॉर्मल से रेलिंग किया है, कोई स्टाइलिश रेलिंग नहीं बनाया है। ये आपका पूरा 24 बाई 45 फीट मकान डिजाइन हो जाता है। तो ये तो इसका 3D model हो गया। मैंने पहले आपको बेसमेंट बताया, मैं एक बार फिर से आपको बेसमेंट दिखा देता हूँ। ये इसका दोस्तों बेसमेंट है, जैसे देख पा रहे होगे यहाँ पर ये दोनों रूम जो मैंने बनाया, ये आपका किचन था, ये दोनों बेडरूम, ये आपका प्रॉपर थी लेटरिन बाथरूम से, ये स्टेयर्स थी जीना, ठीक है ना। तो ये आप इसका अगर हम शुरुआती मॉडल की बात करें, जब बेसमेंट बनता है इसके बाद धीरे धीरे मकान तैयार होता है, तो ये इसका बेसमेंट है। तो यहाँ से आप ऐसे पिलर बनवाएं और ये 4 सरिया डलवाना, जैसे कि ज़्यादा पोर्शन आपको ऊपर बनवाने हैं तो आप 6 सरिया का पिलर डलवा सकते हैं, 8 सरिये का डाला जाता है, कोई कोई 4 सरिये डाल, वो डिपेंड करता है आप कितने फ्लोर बनवा रहे हैं, कितना आपको ऊपर तक मकान बनाना है, उसी हिसाब से पिलर में मजबूती देना पड़ता है जो भी पिलर आप बनाते हैं। तो ये मॉडल कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं। साथ साथ वीडियो कैसा लगता है दोस्तों हमारे, आपको वीडियो कैसे लगते हैं हमें फीडबैक दिया करें। और हमें आप Instagram पर दोस्तों फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर भी मैं वीडियो डालता हूँ। फेसबुक पर वीडियो अगर वॉच कर रहे हैं प्लीज़ शेयर किया करें, आप लोग बिल्कुल शेयर नहीं करते हैं, थोड़ा सा सपोर्ट करें प्लीज़ दोस्तों। और इस वीडियो को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें small house plan को, और फेसबुक पर भी वॉच करें तथा Instagram पर भी फॉलो कर लें। Thanks for watching.